देखिए 2022 के अंदर अगर आप aadhaar operator या फिर सुपरवाइज़र या फिर चाइल्ड आधार सेंटर खोलना चाहते हैं, उसका एग्ज़ाम पास करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दरअसल दोस्तों NSEIT ने कुछ अपडेट किए हैं एग्ज़ाम को लेकर, और जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर आओगे, यहाँ पर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आप नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट हैं। देखिए लिखा हुआ है कि कैंडिडेट को ये सारे पॉइंट चेक करने चाहिए एग्ज़ाम अप्लाई करने से पहले, ठीक है। पहली चीज़ तो यह है कि candidate must have his her latest mobile number registered in Aadhaar for OTP verification, यानी कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन होना चाहिए, ये मैंडेटरी है, ठीक है। ऐसा नहीं चलेगा कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड ही नहीं है, आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप पहले रजिस्ट्रेशन करवा लो। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, वो ये है कि आपके पास लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ होने चाहिए और कम से कम वो तीन महीने पुराने हो, ठीक है। मतलब कि जब आपका एग्ज़ाम होगा, मान लीजिए आपका एग्ज़ाम है मार्च में, ठीक है, तो आपके आधार कार्ड में जो फ़ोटो है, latest photo in Aadhaar card, वो पिछले तीन महीने की होनी चाहिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप अपने आधार कार्ड में लेटेस्ट फ़ोटो अपडेट करवा लीजिए, ठीक है। कईयों में क्या होता है, बहुत पुरानी फ़ोटो होती है, दस साल पुरानी फ़ोटो होती है और या पाँच साल पुरानी फ़ोटो होती है, उसी को लेकर चलते रहते हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पर साफ साफ बोल दिया गया है कि आपको अपने आधार कार्ड में लेटेस्ट फ़ोटोग्राफी अपडेट करवानी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। इसके बाद तीसरा पॉइंट है, candidate Aadhaar number should not be black listed by any enrolment agency, यानी कि आपका जो आधार कार्ड है वो ब्लैक लिस्ट नहीं होना चाहिए, ब्लॉक नहीं होना चाहिए, ठीक है। और चौथा पॉइंट है, candidate must be 18 year in age as per Aadhaar card, यानी कि अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है तो उस केस में आप आधार ऑपरेटर सुपरवाइज़र का एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे, ठीक है। तो अपनी उम्र भी चेक कर लेना। इसके बाद पांचवा पॉइंट है, candidate must have minimum education qualification required for the selected certification role. Minimum qualification भी होनी चाहिए, वो जब आप एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करोगे वहाँ पर वो आ जाएगी लिस्ट, ठीक है। इसके बाद दोस्तों पॉइंट है छठा point, candidate must have latest copy of e Aadhaar downloaded after एक मार्च 2019 फ्रॉम इस वेबसाइट से और Aadhaar letter from latest photograph, ठीक है। मतलब कि दोस्तों आपके पास जो आधार कार्ड है, जब आप सेंटर पे जाओगे, एग्ज़ाम देने जाओगे, वहाँ पर आप जो आधार कार्ड ले जाओगे या फिर फोटो कॉपी ले जाओगे वो बिल्कुल लेटेस्ट होना चाहिए, ठीक है। तो आप क्या करना, आप ऑनलाइन अपने वेबसाइट से, यानी कि जो आधार कार्ड की वेबसाइट है उससे आप ई आधार कार्ड डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ऐसा नहीं कि पुराना ही एक साल पहले का पड़ा हुआ है उसी को लेकर चल दिए, नया डाउनलोड करना पड़ेगा आपको, ठीक है दोस्तों।
इसके बाद यहाँ पर पॉइंट है हमारा सातवां point, candidate must have Aadhaar paperless offline e K Y C and share code downloaded from ये। अच्छा अच्छा, ये है Aadhaar paperless offline e K Y C. अगर आपके पास एक्स एम एल फाइल पड़ी हुई है तो उसका शेयर कोड भी आप डाउनलोड कर लेना इस वेबसाइट से, ठीक है। वो मैं आपको बता दूंगा जब हम अप्लाई करेंगे। इसके बाद है candidate must have read handbook of ecosystem partner available under the heading new test structure applicable from 10 जनवरी 2022। मतलब कि दोस्तों 10 जनवरी 2022 से NSEIT ने कुछ अपडेट किए हैं और वो सारे अपडेट इस वेबसाइट पर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर एक वेबसाइट दी हुई है, आधार कार्ड की वेबसाइट है, इस पर जाओगे तो आपको सारा जो अपडेट है वो मिल जाएगा एक ही जगह पर, ठीक है। इसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए नया टैब खुल गया है और यहाँ पर वही पेज खुल गया आधार कार्ड वाला, ठीक है। आप डायरेक्टली आधार कार्ड की वेबसाइट पर आकर इकोसिस्टम पर भी आ सकते हो और वैसे भी आ सकते हो। यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर देखिए दोस्तों, हम्म, कहाँ पर है ये देखिए, ट्रेनिंग टेस्टिंग एंड सर्टिफिकेशन, जो इसका इसमें अपडेट यहाँ पर आएगी, आपको दिखाता हूँ। देखिए इम्पोर्टेंट नोट, यहाँ से पढ़ेंगे आप तो आपको लेटेस्ट अपडेट मिल जाएंगी कि क्या क्या अभी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। पहली चीज़ तो दोस्तों ये है, यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है existing test structure applicable from चार जन फरवरी 2019, यानी कि जो पुराना टेस्ट स्ट्रक्चर था, मतलब जो पुराना जो अपडेट थी, इससे पहले जो अपडेट आई थी वो 4 फरवरी 2019 को आई थी, ठीक है। अभी तक जो भी एग्ज़ाम आपके होते थे वो उसी के हिसाब से होते थे जो अपडेट आपकी 4 फरवरी 2019 को आई थी, ठीक है। ये पुरानी वाली है जो अभी तक चल रही थी, ठीक है। और जो लेटेस्ट है वो यहाँ पर लिखी हुई है, ये देखिए जो न्यू टेस्ट स्ट्रक्चर है जो 10 जनवरी 2022 से चलेगा, ठीक है। तो जिन्होंने 10 जनवरी 2022 से पहले पेपर दिया है उन्होंने पुराने ही हिसाब से पेपर दिया होगा, पुराने स्ट्रक्चर के हिसाब से, और जो अभी पेपर देंगे वो नए स्ट्रक्चर के हिसाब से देंगे, 10 जनवरी के बाद जो भी देंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको बताया गया, नीचे आओ, आओगे आप तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ये देखिए न्यू टेस्ट स्ट्रक्चर है यहाँ पर, इसके आगे ये है इंग्लिश, इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपके सामने PDF फाइल खुल जाएगी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर पहला जो नोट है वो यही है कि आपके पास जो आधार कार्ड की कॉपी रहेगी जब आप सेंटर पे जाओगे तो वो 15 फरवरी 2019 के बाद की होनी चाहिए, ठीक है। तो 15 फरवरी 2019 के बाद की फ़ोटो जो ई आधार है वो आप लेके जाना। इससे पुराना अगर कोई ई ई आधार पड़ा हुआ है, आपने कभी डाउनलोड किया हुआ, तो वो मत ले जाना आप, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पर बताया गया है टोटल मिला के कि किस तरीके से आपका जो एग्ज़ाम रहेगा उसका सिलेबस किस तरीके से रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर चैप्टर वन से लेकर चैप्टर एट तक के यहाँ पर चैप्टर रहेंगे, माने कि आठ सब्जेक्ट रहेंगे और इसमें से इतने पे जो नंबर आएंगे, इसमें से इतने नंबर आएंगे, सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर। टोटल मिला के इतने नंबर आएंगे आपके। और यहाँ पर आप नीचे आओगे तो देखिए टोटल मिला के आपके सौ नंबर आएंगे, मतलब सौ क्वेश्चन आएंगे पेपर में, ठीक है। जो टाइमिंग है पेपर की वो है एक सौ बीस मिनट की, एक सौ बीस मिनट की टाइमिंग रहेगी और जो एग्ज़ाम रहेगा वो सौ मार्क्स का रहेगा आपका, ठीक है। पास होने के लिए आपको कम से कम पचपन परसेंट नंबर चाहिए। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कम से कम पचपन परसेंट आपको नंबर चाहिए यहाँ पर पास होने के लिए, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर दोनों के लिए सेम भी बताया है, इस पहले अलग था, अब इस बार उन्होंने बताया कि पचपन परसेंट नंबर ही चाहिए और आप चाहे ऑपरेटर बनो चाहे सुपरवाइज़र बनो, दोनों के लिए एक ही यहाँ पर रहेगा, ठीक है। और जो फेल हो जाते हैं, ये देखिए एनी कैंडिडेट हु फेल या एब्सेंट रहते हैं उनको दोबारा से एग्ज़ाम दे सकते हैं, पर उनको फीस देनी पड़ेगी दोबारा से, ठीक है। पूरी फीस नहीं देनी पड़ेगी, आधी फीस दोबारा देनी पड़ेगी, उसके बाद वो दोबारा से एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है। और चाइल्ड, अगर आपको चाइल्ड ऑपरेटर खोलना है, यानी कि चाइल्ड बच्चों का आधार कार्ड बनाना है, उसका सेंटर चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पर बताया गया है टोटल मिला के आपके जो एग्ज़ाम होगा वो पचास मिनट का होगा। पचास मिनट के एग्ज़ाम में पैंतीस क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से आपको उन्नीस क्वेश्चन सही करने पड़ेंगे, यानी कि उन्नीस नंबर लाने पड़ेंगे, ठीक है। अगर आपको बच्चों का आधार कार्ड बनाना है, उसका सेंटर चाहिए, तो उन्नीस नंबर आपको लाने पड़ेंगे और पैंतीस नंबर का आपका पेपर आएगा, पचास मिनट टाइमिंग रहेगी, ठीक है दोस्तों। तो ये लेटेस्ट है बिल्कुल, और इसी के हिसाब से अब आपका पेपर होगा और यही सोच के आप अपना जो पेपर देने जाइए, ठीक है। इसके अलावा जो क्वेश्चन है, जो स्टडी मटेरियल है, वो भी आपको यहीं से मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पर आओगे, एक सेकंड, यहाँ पर नीचे ही था, यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो किसी को भी, जैसे मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए आपको ये सब मिल जाएंगे, यहाँ से आप पढ़ लेना, ठीक है। तो सारा स्टडी मटेरियल आपको यहीं से मिल जाएगा। अब वापस हम आते हैं अपनी NSEIT की वेबसाइट पर और यहाँ पर देखिए ये हमने पढ़ लिया, ये पढ़ लिया। इसके बाद है यहाँ पर ये देखिए आई पॉइंट है, उसमें बताया गया कितने परसेंट नंबर लाने पड़ेंगे, तो ये हमने देख लिया अभी। इसके बाद है candidate who is sponsored by any active enrolment agency alone shall register for the exam, ठीक है। As UIDAI N S does not hire engage any certificate directly. अच्छा अच्छा, इसका मतलब कुछ समझ नहीं आ रहा, छोड़ो इसको, क्या बोल रहा पता नहीं। के पढ़ते हैं, candidate must have valid debit card, credit card और net banking facility to make online test retest payment. अच्छा अच्छा, आप ऑनलाइन जो फीस पेमेंट करोगी एग्ज़ाम की वो आप डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से और नेट बैंकिंग से कर सकते हो, ठीक है, सभी से कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये थे कुछ अपडेट, और इसके अलावा फीस देख लेते हैं। जो फीस है वो आपकी है चार सौ सत्तर रुपये की, ठीक है, और इतनी फीस है। अगर आप फेल हो जाते हो तो आपको दो सौ पैंतीस रुपये द्वारा देने पड़ेंगे, ठीक है। The retest fees is applicable only for the case where the candidate fail या एब्सेंट, यानी कि अगर आप फेल हो जाते हो या फिर एब्सेंट रहते हो तो उस केस में ही आपको दोबारा से फीस देनी पड़ेगी, दोबारा एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। इसका मतलब यह है कि अगर कम नंबर आए आपके और उस केस में आप दोबारा एग्जाम नहीं दे पाओगे, आपको फेल ही होना पड़ेगा या एब्सेंट होना पड़ेगा, ठीक है। और इसके अलावा तो कुछ नहीं है दोस्तों, एक चीज़ और है, ये देख लेते हैं। ये देखिए, candidate have to select the education qualification, enrolment agency code, exam roll, exam language, email ID, preferred test centre, ठीक है, and submitted the application form. मतलब कि जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरोगे तो उसी टाइम पर आपको अपना सेंटर वगैरह सब कुछ सेलेक्ट करना है, आप किस भाषा में एग्ज़ाम दोगे वो भी सबको सेलेक्ट करना है। ऐसा नहीं है कि आप सेंटर पे पहुँचे और वहाँ पर जाकर आप पलट रहे हो कि भैया मैं इस भाषा में एग्ज़ाम नहीं दूंगा, मुझे तो हिंदी में चाहिए या फिर मुझे इंग्लिश में चाहिए, ठीक है। तो आप ये सब चीज़ देख लेना। और इसके अलावा दोस्तों कुछ नहीं है, सब कुछ मैंने बता दिया आपको। और एक सेकंड दिखा देता हूँ, ये देखिए लास्ट आई बस, ठीक है। तो दोस्तों ये थे कुछ अपडेट जो NSEIT ने किए हैं aadhaar operator exam को लेकर। तो I hope आपको ये सारा समझ आ गया होगा। इसके अलावा अगर कुछ डाउट है तो प्लीज़ comment करें, और जो नेक्स्ट video आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो अगर आपको video चाहिए तो आप वो भी comment कर देना, जल्दी video आ जाएगी। फिलहाल इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you very much.